सो है गाइस आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं यूनियन बैंक ऑफ इंडिया के बारे में। अगर आप अपना यूनियन बैंक ऑफ इंडिया में एक ज़ीरो बैलेंस का सेविंग अकाउंट ओपन करना चाहते हैं तो आज के इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि आप घर बैठे ऑनलाइन अपने मोबाइल या फिर लैपटॉप से यूनियन बैंक ऑफ इंडिया में एक ज़ीरो बैलेंस का सेविंग अकाउंट किस तरह से ओपन करेंगे। अकाउंट ओपन करने के बाद जो भी आपका यहाँ पे चेकबुक है, पासबुक है, डेबिट कार्ड है, ये बाई पोस्ट सात दिन के अंदर ही जो भी आपका आधार का एड्रेस है वहाँ पे आ जाता है। तो आज के इस वीडियो में लाइव यहाँ पर यूनियन बैंक ऑफ इंडिया में अकाउंट ओपन करके दिखाऊंगा, तो वीडियो को बिना स्किप किए एंड तक जरूर देखिएगा। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं और आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। हमारे चैनल पर आपको हमेशा इसी तरह की वीडियो मिलती रहती हैं। तो चलिए फिर वीडियो को शुरू करते हैं। यूनियन बैंक ऑफ इंडिया में जीरो बैलेंस का सेविंग अकाउंट ओपन करने के लिए सबसे पहले आपको इस पेज पर आना होगा। इसका लिंक आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहां पर क्लिक करेंगे तो आप यहां पे आ जाएंगे। यहां पर आने के बाद सबसे पहले आपको यहाँ पे अकाउंट टाइप यहाँ पे सेलेक्ट करना होगा। आप कौन सा अकाउंट यहाँ पे ओपन करना चाहते हैं, जैसे saving account, union digital saving account या फिर पेंशन अकाउंट, या फिर यहाँ पे देखेंगे तो और भी तीन तरह के इसके अकाउंट है। तो जो भी अकाउंट ओपन करना चाहते हैं उसको यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे। जैसे कि हम यहाँ पे सेविंग करना चाहते हैं तो हमने यहाँ पे सेविंग अकाउंट को सेलेक्ट कर रखा है। उसके बाद यहाँ पे अपने आधार कार्ड का नंबर डालेंगे। उसके बाद यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पर आपको एक कैप्चा आएगा, मतलब यहाँ पे जोड़ के बताना होगा कितना होगा, तो वो आप यहाँ पे लिख देंगे, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे सबमिट करेंगे। उसके बाद आपके आधार कार्ड के साथ जो मोबाइल नंबर लिंक होगा उस पर एक ओटीपी जाएगा, तो उसको आप यहाँ पे डालेंगे। उसके बाद वैलिडेट ओटीपी के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे आपका नाम, जेंडर या ऑटोमेटिक यहाँ पे आपके आधार कार्ड से ले लेगा। यहाँ पे आपको अपने फादर का नाम डालना होगा, यहाँ पे अपने मदर का नाम डालेंगे। उसके बाद यहाँ पे आपका डेट ऑफ बर्थ भी ऑटोमेटिक आ जाएगा। यहाँ पे अपना एक मोबाइल नंबर डाल देंगे। उसके बाद यहाँ पे ईमेल आईडी डालेंगे। उसके बाद यहाँ पे अपने पैन कार्ड का नंबर डालेंगे। यहाँ पे स्टेट का नाम सेलेक्ट करेंगे, आपके स्टेट का क्या नाम है जो भी होगा यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद डिस्ट्रिक्ट का नाम सेलेक्ट करेंगे, जो भी आपके डिस्ट्रिक्ट का नाम होगा उसको भी आप यहाँ से सेलेक्ट कर लेंगे, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर आपको ब्रांच सेलेक्ट करना होगा, यानी किस ब्रांच में आप अपना अकाउंट ओपन करना चाहते हैं। तो जो आपके डिस्ट्रिक्ट में जितने भी यूनियन बैंक के ब्रांच होंगे सब आपको यहाँ पे शो हो जाएंगे, ठीक है। तो जिसमें भी आप करना चाहते हैं उसको यहाँ पे आप सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद यहाँ पे आप कंटिन्यू वाले ऑप्शंस पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पे देखेंगे तो जो आपका परमानेंट एड्रेस है ये आपके आधार कार्ड से यहाँ पे उठा लेगा। अब नीचे यहाँ पर आपको कम्युनिकेशन एड्रेस डालना होगा। तो जो आपका परमानेंट एड्रेस है अगर वही कम्युनिकेशन एड्रेस है, यानी अभी आप उसी एड्रेस पे रहते हैं, तो आप यहाँ पर जो सेम एज परमानेंट एड्रेस इस पर आप यहाँ पे टिक करेंगे, ठीक है। जैसे टिक करेंगे ऑटोमेटिक एड्रेस आपका नीचे ऑटो यहाँ पे आ जाएगा। लेकिन अगर आपका कोई दूसरा एड्रेस है तो यहाँ पे एड्रेस को डालेंगे, यहाँ पे पिन कोड डालेंगे। उसके बाद यहाँ पे अदर डिटेल्स देना होगा, जैसे कि यहाँ पे देखेंगे ऑक्यूपेशन आपको सेलेक्ट करना होगा, यानी कि आप क्या काम करते हैं, आप सैलरी है, सेल्फ एम्प्लॉयड है या स्टूडेंट है, जो भी है यहाँ पे आप सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद यहाँ पे रिलीजन सेलेक्ट करेंगे, यानी आप हिंदू है मुस्लिम है जो भी है यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे। यहाँ पे आप अपना कास्ट सेलेक्ट करेंगे, आप जनरल है, ओबीसी, एससी, एसटी जो भी है यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे। यहाँ पे आपको अपना एनुअल इनकम सेलेक्ट करना होगा, यहाँ पे सोर्स ऑफ इनकम सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद यहाँ पर पैलेस ऑफ बर्थ, यानी कि जहाँ पर आपका जन्म हुआ है वहाँ का नाम डालेंगे। उसके बाद कंट्री ऑफ बर्थ यहाँ पे आप सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद मैरिटल स्टेटस सेलेक्ट करेंगे, यानी आप शादीशुदा हैं या फिर अनमैरिड हैं।
उसके बाद यहाँ पर आप कंटिन्यू वाले ऑप्शंस पे क्लिक करेंगे। कंटिन्यू के ऑप्शंस पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे देखेंगे तो आपको नॉमिनी ऐड करने के लिए आएगा। तो अगर आप नॉमिनी ऐड करना चाहते हैं तो यहाँ पे यस करेंगे। उसके बाद नॉमिनी का पूरा नाम लिखेंगे, नॉमिनी से रिलेशन सेलेक्ट करेंगे, यानी नॉमिनी आपके क्या लगते हैं, आपके फादर है, मदर है या सिस्टर है या फिर आपकी वाइफ है, जो भी है यहाँ पे आप सेलेक्ट करेंगे, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे आप नॉमिनी का पूरा एड्रेस डालेंगे। अगर मान लीजिए आपका जो परमानेंट एड्रेस है, कम्युनिकेशन एड्रेस है, दोनों सेम है तो यहाँ पे टिक करेंगे, ठीक है। यहाँ पे एड्रेस डालना होगा। उसके बाद यहाँ पे देखेंगे तो अगर मान लीजिए आपकी नॉमिनी जिसको आप बना रहे हैं अगर वो माइनर है, यानी उसकी उम्र 18 वर्ष से कम है, तब यहाँ पे यस करेंगे, नहीं तो नो करेंगे, ठीक है। नॉमिनी नहीं ऐड करना चाहते तो यहाँ पे नो कर दीजिएगा, हम यहाँ पे नहीं करना चाहते इसलिए हम यहाँ पे नो करेंगे। नो करने के बाद यहाँ पे देखेंगे तो टर्म एंड कंडीशंस आ जाएगा कि यहाँ पे अदर फैसिलिटीज में आप क्या क्या लेना चाहते हैं। जैसे कि हम डेबिट कार्ड लेना चाहते हैं तो आप यहाँ पे टिक करेंगे, मोबाइल बैंकिंग चाहिए तो यहाँ पे आप टिक करेंगे, एसएमएस बैंकिंग चाहिए तो आप यहाँ पे टिक करेंगे, उसके बाद अगर आप चेकबुक चाहिए तो यहाँ पे टिक करेंगे, ठीक है। जैसा कि यहाँ पे देख सकते हैं हमने यहाँ पे जो जो चीज़ें हमको चाहिए हमने यहाँ पे टिक कर दिया है। अब यहाँ पे सेलेक्ट करना होगा कि ये जो सारा चीज़ है, जैसे आपका डेबिट कार्ड है, चेकबुक है, इसको आप ब्रांच से कलेक्ट करना चाहेंगे या फिर अपने एड्रेस पे मंगाना चाहते हैं। तो हम यहाँ पे चाहते हैं कि जो भी हमारा डेबिट कार्ड है, चेकबुक है, वो हमारे घर के एड्रेस पे आए, ठीक है। हम ब्रांच नहीं जाना चाहते हैं तो हम यहाँ पे डिलीवर टू कम्युनिकेशन एड्रेस यहाँ पे टिक करेंगे। अगर आप ब्रांच में जाके लेना चाहते हैं तो कलेक्ट फ्रॉम ब्रांच यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे कंटिन्यू करेंगे। कंटिन्यू करने के बाद यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे आपको डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने के लिए आएगा। तो सबसे पहले यहाँ पर आप अपनी फोटो अपलोड करेंगे। फोटो का साइज जो है बीस के बी से लेकर पचास के बी के बीच में ही होना चाहिए। उसके बाद यहाँ पे अपना एक सिग्नेचर अपलोड कर देंगे, चूज फाइल के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे और अपना सिग्नेचर अपलोड करेंगे। उसके बाद यहाँ पे अपने आधार कार्ड का फोटो अपलोड करेंगे। उसके बाद यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे एक एड्रेस प्रूफ आपको अपलोड करना होगा, तो जो भी एड्रेस प्रूफ आप चाहें यहाँ पे अपलोड कर सकते हैं। उसके बाद नीचे यहाँ पे सेव वाले ऑप्शंस पे क्लिक करेंगे। सेव के ऑप्शंस पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे देखेंगे तो थैंक यू कर कर आ चुका है और यहाँ पे जो आपका रेफरेंस नंबर है वो आपको यहाँ पे मिल जाएगा। यहाँ पे आपके ब्रांच का एड्रेस भी पूरा आ जाएगा। अब आपको यहाँ पे क्या करना होगा कि यहाँ पे देखेंगे तो 30 दिन के अंदर ही जो भी आपने यहाँ पे ब्रांच को सेलेक्ट किया है आपको उस ब्रांच पे जाना होगा और अपनी केवाईसी करनी होगी, ठीक है। यहाँ पे केवाईसी कर लेंगे तो जो भी इसकी फैसिलिटी है सारा आप यहाँ पे इस्तेमाल कर सकते हैं। तो यहाँ पर आपको एक बार ब्रांच जाना पड़ेगा अपनी केवाईसी कराने के लिए। ब्रांच जाएंगे तो यहाँ पर आपको क्या करना होगा केवाईसी में कि यहाँ पे जो भी डॉक्यूमेंट्स आपने यहाँ पे लगाया, जैसे Aadhaar card, PAN card, photo, तो ये सब जाकर आपको डॉक्यूमेंट्स यहाँ पे ब्रांच में जमा करना पड़ेगा, ठीक है, पड़ेगा, ठीक है। तो यहाँ पे देखेंगे डाउनलोड एप्लीकेशन फॉर्म आ रहा है, आप यहाँ पे क्लिक करेंगे, जो भी इसका एप्लीकेशन फॉर्म है उसको डाउनलोड करिएगा। उसके साथ यहाँ पे डॉक्यूमेंट्स लगाइएगा। डॉक्यूमेंट्स लगाने के बाद जो भी इनकी ब्रांच है वहाँ पे जाकर तीस दिन के अंदर अपनी केवाईसी कंप्लीट करा लीजिएगा, ठीक है। तो इस तरह से आप यहाँ पर यूनियन बैंक ऑफ इंडिया में एक सेविंग अकाउंट ओपन कर सकते हैं। सो आई होप कि आपको अच्छी तरह समझ में आ गया होगा, लेकिन अगर आपके मन में कोई कंफ्यूजन हो या अगर आप हमसे कुछ पूछना चाहते हैं तो वीडियो के नीचे कमेंट में पूछ सकते हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। तो चलिए फिर मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में।